हुमा कुरेशी एक भार्टिय अभिनेत्री हैं जो मुख्य रूप से हिंदी भाशा की फिल्मों में दिखाए देती हैं। उनकी प्रशंसा में एक फिल्म फियर और टीटी पुरसकार के साथ साथ तीन फिल्म फियर पुरसकारों के लिए नमानकर भी शामिल हैं। कुरेशी ने दिल्ली में इतिहास का अध्यान किया जबकि उन्होंने एक थीटर अभिनेता और मॉडल की रूप में काम किया। इसके बाद वह मुंबई चली गई और टेलिविजन विग्यापनों में दिखाई देने के लिए हिंदुस्तान यूनिलीव के साथ दो साल का अनुबंध पर हस्ताक्षर किये। एक सैमसंग मॉबाईल विग्यापन की शूटिंग के दौरान अनुराग कशिप ने उनकी अभिनेक शम्ता को देखा और उन्हें अपनी कमपनी के साथ तीन फिल्मों के सौदे के लिए साइन किया। जिससे उनकी फिल्म की शुरुआत 2012 के अपराग नाटक गैंज ओफ वासेपुर में दो भाग में सहायक भूमिका के साथ हुई। फिल्म में उनकी प्रदर्शन ने उन्हें सर्वश्वेष्ट सहायक अभिनेत्री की फिल्म के पुरस्कार के लिए नामानकित किया। कुरेशी का जन नई दिल्म भारत में एक मुसलिम परिवार में हुआ था। छेट साथ उनके तीन भाई हैं जिन में अभिनेता भी शामिल हैं साकिप सली में भी शामिल हैं। सेवन आठ जब खुरेशी बच्चे थे तब परिवार दक्षिन दिल्ली के कालकाजी में स्थानांतरित हो गया। उन्होंने दिल्ली युनिवसिटी के गागी कॉलेज से ओनर्स के साथ हितिहास में सनातक की पढ़ाय पुरी। 9-10 बाद में उन्होंने एक फियेटर ग्रुप में अभिने किया और कुछ फियेटर प्रस्तुतियों का प्रदर्शन किया। थियेटर के दिनों में एन, के, शर्मा उनकी गुरू और अभिने शिक्षक थे। 11 उन्होंने कई गैर सरकारी सहयोगियों के साथ काम किया है और एक गैर सरकारी फिल्म निरमाता की सहायता की है। 6. 2008 में उन्होंने फिल्म स्टूडियो में शामिल हुने के लिए मुंबई चले गए, एक फिल्म स्टूडियो के लिए क्रेटिविटी दी, जो कभी नहीं बनी थी, मैं कभी मुंबई आया अभिनेत्वी बनने के बारे में नहीं सोचा था, लेकिन जब मेरे दोस्त ने बनाया साथ दो साल का अनुबंद दिखाए दिया, बारह उन्होंने कई मूर्तियों का प्रचार किया, जिन में शामिल हैं सैंसंग मोबाइल आमिर खान के साथ, ने रोलेक, शाहरुक खान के साथ, वीटा मेरी, सफोला औरल, मेदर माक्रीम और पियस साबून शामिल हैं, बारह ते बास नहीं था, आप इस उद्योग में ऐसी बहुत सी कहानिया रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसलिए मैं सांसारिक रोग का इंतजार नहीं कर रहा था, हाला कि कशिप ने अपना वादा निभाया और अपनी कमपनी बनाए नुराग कशिप फिल्म के साथ तीन फिल्मों की दील हाला कि मुख्य महिला भूमिका के लिए जब फिल्म में देरी हुई, तो अन्यकारियों का सम्मान करने के लिए कुरेश ने प्रोजेक्ट छोड़ दिया, 14-15 जब उनसे पोचा गया कि उन्हें कोई पच्चतावा नहीं है, तो उन्होंने कहा, मुझे कोई पच्चतावा न अपनी अगी पेशकश के लिए, कुरेशी को इमरान हाश्मी, कौनकना सेन शर्मा और कलकी कोचलिन के साथ अलोग एक लोगतंत्र एक था डायल, 2013 में एक चुलल के रूप में चुना गया था, जादू टोन के विशेव पर आधारित यह फिल्म कौनकना सेन शर्मा के पिता अन्वारा लिखी वई एक लगू कहानी, मोबिय स्ट्रिप्स पर आधारित थी, 29 इसकी आलोचिकों से मिश्रित समीक्षाय मिली, 30 लेकिन ये बॉक्स ओफिस पर एक शांदार उद्यम साबित हुई, 31 कुरेशियों का प्रदर्शन भी खूब चला, इंडियन एक्स्प्रेस ने कहा, कुरेशी के पास बस कुछी अच्छे दोस्त हैं, लेकिन वहुं की प्रमुक्ला भादर्श हैं, जबकि कोई मुई ने कहा कि,